नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है krisnendu sen, ठीक है। और ये वीडियो में मैं Air force Medical के बारे में बताऊंगा। मेरा खुद का मेडिकल था जब 2023 का जो फर्स्ट इनटेक था उस टाइम पे, ठीक है। बट, अ, मुझे Air force में रीमेडिकल मिला था, किस में मिला था ये भी बताऊंगा, ठीक है। लेकिन मैं रीमेडिकल के लिए जा नहीं पाया था, यानी अप्लाई भी नहीं किया था वहाँ पर, ठीक है। लेकिन जो पीएसएल निकला था ना, प्रोविजनल सेलेक्टेड लिस्ट, उसमें जो मेरा कट ऑफ था, फाइनल कट ऑफ, वो क्लियर हो चुका था। और मेरा ना जाने का पीछे ये एक कारण है कि मेरा जो मार्क्स है ना वो कट ऑफ से, माने एक्चुअल कट ऑफ से ज़्यादा नहीं था कि हाँ दो नंबर ज़्यादा है तो भाई कितने बढ़ेगा फाइनल में हो जाएगा। मुझे लगा था अगर पॉइंट फाइव मतलब वन भी बढ़ जाए तो मैं आउट हो जाऊंगा, इस, इसलिए मैं नहीं गया था, ठीक है। किसमें मिला था ये मैं धीरे धीरे बताऊंगा। तो इस वीडियो में नॉर्मली Air force के बारे में डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा, बताऊंगा, ठीक है। अगर आपको फिर भी मेडिकल रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो मेरा जो ईमेल है krisnendu sen four four one at the rate Gmail dot com, मैं इसका डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहां पर ईमेल कर सकते हैं, ठीक है। या फिर उस डिस्क्रिप्शन में आप अपना नंबर भेज सकते हैं, मैं आपको व्हाट्सएप से कंटेक्ट कर लूँगा। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर मेडिकल की बात करूं तो आपको सबसे पहले, यानी मेडिकल से पहले आपको क्या करके जाना चाहिए। मेडिकल से पहले आपको कुछ चीज़ें वो ध्यान देना चाहिए। सबसे पहले आई का, आई का टेस्ट करवा लेना चाहिए किसी भी डॉक्टर के पास जाके कि आपका आई साइट कितना है। अगर आपका six by six eye sight है without glasses, then it is absolutely fine, आपको कुछ उसमें ज़रूरत नहीं है, हो गया। अगर देखते हैं आप कि आपका आई साइट सिक्स बाई सिक्स नहीं है, then आपको ग्लास यूज़ करना पड़ेगा, यानी चश्मा लगाना पड़ेगा। चश्मा लगा के फिर आपको जांच कराना पड़ेगा कि है कि नहीं। तो उसका जो प्रिस्क्रिप्शन है ना, अगर आपका चश्मा लगता है तो उसका जो प्रिस्क्रिप्शन होगा वो एक महीना से पुराना होना नहीं चाहिए। यानी मान के चलिए कि आपका जो मेडिकल है वो पाँच फरवरी को है, ठीक है, पाँच फरवरी को आप जाएंगे मेडिकल देने, तो आपका जो प्रिस्क्रिप्शन रहेगा वो पाँच जनवरी से लेकर पाँच फरवरी के बीच का होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप दिसंबर में कराए हैं, वो वाला मान्यता नहीं है, ठीक है। इसलिए डॉक्टर के पास जाके जांच करा लीजिए। अगर आपका देखते हैं सिक्स बाई सिक्स नहीं है तो भाई आपका एक, अ, चश्मा बना लीजिएगा वहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट बात करूँ कान, कान को क्लियर करना है, वॉक्स नहीं होना चाहिए, छेद नहीं होना चाहिए, ये सब। फिर, अ, दांत, दांत का भी सफाई कराना ज़रूरी है और ट्वेंटी एट डेंटल पॉइंट्स भी होना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये सब आप करा के जा सकते हैं। हियरिंग टेस्ट भी आप करा सकते हैं किसी भी डॉक्टर के पास जाके कि मेरा हियरिंग टेस्ट चेक कर लीजिए, वो भी कर देंगे। सबसे अच्छा होगा आप अभी से फेज़ टू से पहले जब जिस जगह में रहते हैं वहाँ का जो सरकारी अस्पताल है वहाँ भी करा सकते हैं, और अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो आप किसी प्राइवेट डॉक्टर के पास जाके ज़रूर चेक करवा लें, ठीक है। तो आप शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर बात करूँ तो वो है आँख, आई साइट। आई साइट आपका जो नॉर्मल आई साइट है वो सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए फॉर बोथ आइज। अगर आपका नहीं है तो कोई बात नहीं है, सिक्स बाई ट्वेल्व होना चाहिए, Six by twelve without glasses, without glasses की बात कर रहा हूँ। अगर आपका ग्लास में चश्मा लगता है तो बिना चश्मा का आपका सिक्स बाई ट्वेल्व के भीतर होना चाहिए आपका आई साइट। सिक्स बाई नाइन होगा तो भी चल जाएगा, six by twelve on both sides होगा तो भी चल जाएगा, ठीक है। चश्मा लगा के आपको छः बाई छः करना है। एकदम ईजी भाषा में मैं हर चीज़ बताऊंगा, सम-, समझाऊंगा, ठीक है। ज़्यादा एडिटेड वीडियो नहीं है, जो है रियल बात है। ऐसा नहीं कि मैं सिक्स बाई सिक्स बोलूँगा तो एक लिखा आ जाएगा, ठीक है। आप मेरे बातों पे ध्यान दीजिए, एकदम ईजी तरीके से बताऊंगा। और मैं बार बार कह रहा हूँ, आपको किसी भी तरह का दिक्कत हो, कुछ भी डाउट हो, आप ज़रूर मुझे कमेंट कीजिए, ठीक है। तो six by six normal eyesight होता है, अगर आपका नहीं है तो सिक्स बाई ट्वेल्व के भीतर होना चाहिए, आप चश्मा यूज़ करके उसे सही करा सकते हैं, ठीक है। कलर विजन नहीं होना चाहिए। अब कलर विजन का भी स्टेज होता है, C P one, C P two, C P three. तो Air force में कलर विजन जो है ये वो सी पी टू तक अलाउ होता है। कितना? सी पी टू तक अलाउ होता है, ठीक है। इसलिए आप जब भी किसी आई के डॉक्टर के पास जाके चेक कराएंगे तो उससे पूछ लीजिएगा कि आपका कलर ब्लाइंडनेस अगर है भी तो किस स्टेज पे है। सी पी टू तक अलाउ होता है, तो कलर ब्लाइंडनेस होना नहीं चाहिए, ये होना चाहिए, हो गया। नेक्स्ट अगर बात करूँ कान, मैंने सॉरी नाक, नोज़, तो ये जो हड्डी है ना, ये किसी का लंबा होता है, किसी छोटा होता है, टेढ़ा होता है, उसको डीएनएस कहते हैं। तो अगर आपका डीएनएस है, आपको पता है कि आपका डीएनएस है, या फिर आप अगले बार की भी थे उसमें आउट हो गए थे, तो डीएनएस है तो भाई इसका सर्जरी करा लीजिएगा। लेकिन सर्जरी में भी रिकवर होने में समय लगता है, किसी की चीज़ में तीन महीना, किसी की चीज़ में छः महीना। तो उस हिसाब से आप डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिएगा कि मैं अगर सर्जरी करा लूँ किसी भी चीज़ का, मैं सिर्फ यहाँ का नहीं बात करूँ, किसी भी चीज़ का, तो भाई मुझे ठीक होने में कितना वक्त लगेगा, एकदम नॉर्मल आने में कितना वक्त लगेगा, ये पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो डीएनएस का प्रॉब्लम अगर होता है तो उस, उसको वहाँ पर रेमेडिकल मिलता है। फिर नॉर्मल सी बात करूँ तो वो है दांत। दांत में आपका 28 डेंटल पॉइंट्स होना चाहिए, कहीं भी पीला दाग नहीं होना चाहिए, यानी प्लाक नहीं होना चाहिए, कैविटी नहीं होना चाहिए, गड्ढा नहीं होना चाहिए। अगर आपका गड्ढा है तो आप किसी भी डेंटिस्ट के पास जाकर फिलिंग करवा ले। फिलिंग करवाने में बहुत खर्चा पड़ता है, नॉर्मली एक दांत का ढाई हज़ार पड़ जाता है, ठीक है। तो मुझे तो उतना पता नहीं था, जब मैं आसाम गया था गुवाहाटी में तो वहाँ पर मुझे बहुत खर्चा पड़ गया था। लेकिन अगर आपका, आप घर में हैं अभी तो सरकारी हॉस्पिटल से जाके वो करवा लीजिए, कम दाम में होता है। लेकिन हाँ, एक बार में नहीं करेगा बहुत, एक बार में साथ एक से दो दांत करता है, ठीक है। तो दांत का ये मैं बता दिया, ट्वेंटी डेंटल पॉइंट्स होना चाहिए, ठीक है, प्लाक नहीं होना चाहिए, कैविटी नहीं होना चाहिए, गड्ढा नहीं होना चाहिए। गड्ढा अगर है तो फिलिंग करवा लीजिए, हो गया। अब बात करते हैं कान का। कान का दो चीज़ देखा जाता है, कान में वॉक्स है कि नहीं, तो ये तो नॉर्मल चीज़ है, आप तो साफ करा के जा सकते हैं। दूसरा चीज़, ईयर ड्रम पे छेद या फटा हुआ है कि नहीं, तो ये भी आप ज़रूर डॉक्टर के पास दिखा लीजिए। हर एक प्रॉब्लम का इलाज लगभग होता है, 99.99% जो प्रॉब्लम है उनका इलाज होता है। लेकिन हाँ, सर्जरी कराने के बाद या फिर इलाज के बाद एक समय, ठीक ठाक समय लग जाता है उसको रिकवर होने में, तो वो भी पहले जान लीजिएगा फिर करवाइएगा। नौकरी बाद में, सबसे पहले खुद का हेल्थ, हेल्थ रहेगा तो कोई और भी नौकरी लग जाएगा, या फिर कोई भी, अगर आप में जिद है, जुनून है, तो कोई भी ढंग का कर लीजिएगा। लेकिन उसको चीज़ को ठीक करने के चक्कर में अगर आपको कुछ सीरियस बीमारी हो जाए तो फिर क्या फ़ायदा ऐसा नौकरी का, ठीक है। इसलिए ठीक से रखिएगा। और ऐसे भी जो फोर्स का नौकरी है, देश सेवा है।
नॉर्मल बात तो ये कान का हो गया। और हेयरिंग टेस्ट जो है वो होता है सिक्स बाई सिक्स का आई साइट, सॉरी सिक्स, आपको छः मीटर दूर से आपको कुछ फुस फुस करके बोलेगा, आपको वो सुनना है for both eyes, both ears, ठीक है। तो मैं अगर अपने बात करूं तो इस कान में मुझे एक दो सुनाई कम मिला था, मैं गलत जवाब दिया था उसका, पर कोई बात नहीं है, चलता है। अगर आपको छः से सात पूछा, बोथ दोनों कान मिला के आठ आठ पूछा, सोचिए चार इससे चार इससे, अगर आपका एक आध गलत होगी तो कोई बात नहीं है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होता। लेकिन हाँ, आपको चार पूछा, चारों आपसे नहीं आ रहा है, तो भाई ये तो सीरियस मामला है। अब बोलोगे भाई तुम तो यार वहाँ का नहीं बता रहे, भाई वहीं का बता रहे, क्या क्या हो रहा है ये बता रहा हूँ, ठीक है। अब बात है कि किसी का अब ग्रुप बनता है, सोचो नब्बे जन गया है या पचास जन गया है, तो पचास का एक के साथ होगा नहीं होगा ना, अलग अलग चीज़ होता है। तो मैं एक एक करके बता रहा हूँ, ठीक है। तो इस पर ध्यान दीजिए क्या होता क्या है। अब अगर मैं बात करूँ तो ब्लड की बात करूँ, सबसे पहले अगर मेरे टाइम में कुछ हुआ था तो ब्लड टेस्ट हुआ था, ठीक है। तो ब्लड टेस्ट, ब्लड टेस्ट में दो बार ब्लड टेस्ट होता है। एक बार खाना खाने से पहले आपको बोला जाता है ऑलरेडी, जब आप फेज टू क्लियर करेंगे ना उसी दिन बोला जाता है कि भाई मेडिकल से पहले बारह घंटा आठ घंटा पहले कुछ मत खाना, ठीक है। पानी पानी के अलावा कुछ मत खाना, क्योंकि एक ब्लड टेस्ट होता है जो खाली पेट होता है और एक होता है खाना खाने के बाद। तो खाली पेट एक बार ब्लड टेस्ट होगा, फिर आपको खाना खिलाया जाएगा, वहाँ पर पैसा लगता है, बहुत कम लगता है, लेकिन काफ़ी अच्छा खाना देता है तीन टाइम का, ठीक है। तो आपको पहले खाली प्लेट, खाली पेट जो है ब्लड टेस्ट होगा, उसके बाद खाना खिलाया जाएगा, फिर आपको एक बार भर्ती पेट यानी खाना खाने के बाद एक बार फिर ब्लड टेस्ट होगा, तो दो बार ब्लड टेस्ट होता है। और यूरिन टेस्ट भी होता है, ठीक है, यूरिन टेस्ट भी आपको होता है, हो गया। अब मैं अगर बात के बात बात करूँ तो यहाँ से नीचे तक यानी पेल्विस तक, कमर तक आपका जो एक्सरे बोथ साइड, यहाँ का भी, फ्रंट का भी और बैक का भी जो है, यानी पीठ का प्रॉपर जो ये है एक्सरे लिया जाता है, देखा जाता है कि बोन में कहीं दिक्कत है कि नहीं, छेद है कि नहीं, कुछ भी है कि नहीं, ये चेक किया जाता है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बताऊं हाथ का अगर बताऊं तो हाथ में दो चीज़ देखा जाता है, यहाँ पर यहाँ पर स्वेटी पाम, बहुत जन का होता है कि हाथ से पसीना आता है, वो चेक किया जाता है। दूसरा संतुलन, यानी जैसे नॉर्मल नॉर्मल बता दूं, ऐसे हाथ रखता है और देखता है कि ऐसे ऐसे हो रहा है कि नहीं, बहुत जन का ऐसे ऐसे होता है सीधा रखे तो एकदम स्ट्रेट रखना है, ठीक है। तो ये भी होता है। ये सब मेनली मेंटल होता है, मेंटली अगर आप मेंटली ज़्यादा नर्वस नहीं हैं तो आपका कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। ज़्यादा नहीं सोचना है, इतना रखना नहीं होगा तो नहीं होगा, बात खत्म, ठीक है। नहीं होगा नहीं होगा, क्या हो जाएगा, ऐसा थोड़ी ज़िंदगी मर गए, नहीं हो ना। अभी कित आप अगर आप Air force दे पा रहे हो, यानी आपका एज बीस से इक्कीस के बीच में, तो इतना टेंशन काहे पालना है अभी से, ठीक है। टेंशन करोगे तो ये सब प्रॉब्लम, हाथ में पसीना आना, पैर के नीचे तलवे में पसीना आना, ये सब होते रहेगा। ईसीजी में कितना लड़का छटता है आपको पता है? आप देख लीजिएगा मेरा पुराना वीडियो जिसमें मैं Air force Medical का रिव्यू दिया हूँ, सबसे ज़्यादा लड़का ईसीजी में छटा है, चेक कर लीजिए जाकर। क्यों? ईसीजी, हार्ट धड़कन धक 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 धक, ब्लड प्रेशर बढ़ गया है। उन्नीस अठारह उन्नीस बीस साल में काहे का ब्लड प्रेशर भाई, ठीक है।
तो इसलिए बोल रहा हूँ शांत रहिएगा। टेंशन कीजिएगा तो क्या कर लीजिएगा, टेंशन कीजिएगा तो क्या कर लीजिएगा, उल्टा टेंशन कीजिएगा ना तो बना बनाया काम जो है आप बिगाड़ दीजिएगा, ठीक है। इसलिए टेंशन नहीं लेना, शांत रहना है, ठीक है। तो एक्सरे हो गया। अब हाथ का मैं बोलूँ जो पसीना आता है वो देखा जाता है। फिर ये जो हाथ कांपता है कि नहीं ये स्टेबल होना चाहिए, ठीक है, ये देखा जाता है, हो गया। नेक्स्ट जो है वो देखा जाता है आपका कैरी एंगल। कैरी एंगल ये जो है स्वेटर पहना हो नहीं दिखेगा, तो कैरी एंगल जो है वो आपका चेक किया जाता है, कैरी एंगल कैसा है कहने, ये हो गया। अब आता है नीचे में आपका पैर से लेकर यानी जो एड़ी है वहाँ से लेकर आपका जो जांग के ऊपर यानी पेल्विस के जो हड्डी है वहाँ का लेंथ देखा जाता है, हाइट वेट वो भी देखा जाता है। अगर आपका हाइट आपका अगर वेट ज़्यादा है काफ़ी या फिर काफ़ी कम, काफ़ी नहीं कम है तो कोई बात नहीं है, मेडिकल में उतना दिक्कत नहीं करता। लेकिन हाँ आपको ज्वाइनिंग के टाइम में लेकिन सही से ले जाना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि भाई ज्वाइनिंग में भी आप वैसे ही है, वहाँ भी चेक होता है, हाइट वेट चेस्ट वहाँ भी चेक होगा एक बार, ठीक है। तो सीधी बात है कि अगर उतना भी टेंशन है आपको वेट लेके कम करने की कोशिश कीजिए, अगर नहीं होता है तो ऐसा भी कोई दिक्कत नहीं है कि आप टेंशन आ जाए। हो गया हाइट वेट तो है, बीपी चेक होता है यानी ब्लड प्रेशर ये चेक होता है, तो इसलिए नर्वस नहीं होना है ताकि बीपी में कोई दिक्कत ना हो। फिर आपका हार्ट बीट यानी ईसीजी आपको सुलाया जाता है और दो तीन जो क्लिप है वो लगा के चेक करते हैं। तो ईसीजी में भी आपको टेंशन नहीं लेना है, जब आप लेटे रहेंगे ईसीजी जब होगा उसके बाद आपको कुछ अच्छा सोचना है, समथिंग गुड जो आपके लाइफ में काफ़ी अच्छा हुआ है या फिर सिलेक्शन हो जाने के बाद आपका लाइफ में जो अच्छा हो जाएगा, ठीक है, हो सकता है रिश्ता भी पक्का हो जाए सिलेक्शन के बाद। तो ये सब कुछ अच्छा अच्छा चीज़ सोचना ताकि आपको कॉन्फिडेंस आए, आप हंसे, आपके अंदर जो एक होता है ना हार्मोन, हैप्पी हार्मोन, वो निकले, ठीक है। तो इसलिए अच्छा अच्छा चीज़ सोचना है, जब आप सो जाएंगे ना तब कुछ अच्छा सोचिए ताकि आपको आपका नर्वस ना हो और जो धड़कन है वो शांत रहे। ईसीजी हो गया, ये हो गया, ब्लड टेस्ट हो गया, ठीक है। अब इसके बाद अगर मैं बताऊं तो जो टेस्टिस है, टेस्टिस में नॉर्मली साइज नहीं देखा जाता है, एक जन पूछा था, ठीक है। आपका जो टेस्टिस है वो दोनों सेम पोजीशन में होना चाहिए, यानी ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए, पानी भरा हुआ नहीं होना चाहिए, एकदम इक्वल लेंथ में सेम होना चाहिए, सेम, ठीक है, उसको चेक किया जाता है, ठीक है। टेस्टिस में इतना ही और कुछ नहीं। अगर आपका हाइड्रोसिल है, आप अगर आपका पाइल्स है, ये ज़रूर आपको रीमेडिकल के लिए भेज सकता है, आपको आउट कर सकता है मेडिकल से, यानी रीमेडिकल भेज सकता है। तो ये सब पहले से आप जांच करवा के जाए अगर आपको लगता है कि आपका है, हो गया। उसके बाद अगर मैं नॉर्मल जाऊँ तो देखा जाता है जो है वो है घुटना का बैंड, यानी क्या बोलते हैं उसको, यानी घुटना को जो पैर है उसको सटा के आपका घुटना दोनों के टच नहीं होना चाहिए, नौकनी, ठीक है, जो नौकनी है नौकनी चेक किया जाता है कि इसमें नौकनी है या नौकनी नहीं है, तो नौकनी चेक किया जाता है। नौकनी के बाद और कुछ उतना है नहीं जो चेक किया जाता है। पैर का उंगली सही सही ठीक ठाक होना चाहिए। हाँ, कोई क्वेश्चन होता है भाई मेरा छः उंगली है उसमें क्या दिक्कत होगा, आप भाई वो डिपार्टमेंट के ऊपर नॉर्मली रीमेडिकल दे देते हैं या फिर आउट भी कर सकते हैं, लेकिन उतना दिक्कत है नहीं, ठीक है। बाकी कहीं भी कोई भी भयानक चोट नहीं होना चाहिए जो रिसेंट लगा हो, इसलिए सावधान से रहिए। ऐसा नहीं कहीं झगड़ा कर लिए, झमेला कर लिए और फिर मार खा गए, या फिर आप मारे भी लेकिन मान रहे, लेकिन किसी चीज़ से आपको ऐसा लगा कि उस जगह का आपका जो है मेडिकल से पहले हालत ख़राब हो गया, क्या लाभ है भाई, कुछ नहीं लाभ होता, दो मिनट का फुर्ती लगता हाँ मैं मार दिया, लेकिन कुछ अगर हो गया ना तो उसका पछतावा ज़िंदगी भर रह जाता है, ठीक है। इसलिए खुद को सेफ रखिए, मेडिकल से पहले सेफ रखिए और मेडिकल के बाद भी नौकरी करना मतलब एक जिम्मेदारी है और साथ में आप तो फोर्स में जा रहे हैं, ठीक है। फोर्स में जाने वाला आदमी को सिविलियन में तो एकदम माथा शांत रखना चाहिए, ठीक है। तो नॉर्मली ये यही है जो है, बाकी इसके अलावा और कुछ उतना चेक होता नहीं है, ठीक है। अगर फिर भी कुछ लगता है मुझे बाद में कि नहीं ये वीडियो में ये चीज़ बोलना चाहिए तो मैं वो शॉर्ट वीडियो के माध्यम से बना दूंगा। मैं ऑलरेडी पहले भी काफ़ी सारा शॉर्ट्स वीडियो बना चुका हूँ, ठीक है। मैं बार बार कह रहा हूँ, अगर आपको लगे किसी चीज़ में भी दिक्कत है, डाउट है, कुछ भी है आपका शरीर में, आप ओपन नहीं बोल पा रहे हैं या फिर आप नॉर्मल डायरेक्टली हमसे बात करना चाहते हैं, ठीक है, तो आप मेरा जो ईमेल है उसमें आप मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो यही था आप आज का वीडियो, और कुछ है नहीं जो मैं बोलूँ, मुझे इतना तो अभी याद आ ही नहीं रहा है कि और कुछ छूटा है बोल के, तो और कुछ नॉर्मली नहीं छूटा है, ठीक है। तो आज का वीडियो इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, good bye and take care.